हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आप में से बहुत सारे लोग ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते होंगे, लेकिन आप में से बहुत कम लोग ही ऑप्शंस ट्रेडिंग से पैसा बना पाते हैं। इसके पीछे क्या रीजन है, कभी आपने फाइंड करने की कोशिश किया है? इसके पीछे बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, लेकिन one of the main reason ये है कि ऑप्शंस ट्रेडर को यही पता नहीं रहता है कि एग्जैक्ट मुझे किस पॉइंट के बाद PROFIT मिलेगा और कितना PROFIT मिलेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे हम निफ्टी के ऑप्शन चेन पे आ गए और अभी देख सकते हैं मार्केट आपका 17,407 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हैं ये आपका 17,407 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। ये आपका एट द मनी है। अगर आप इसके कॉल ऑप्शंस को बाई करते हो, यहाँ पे हम 17,400 के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं, इसका प्रीमियम कितना है? इसका प्रीमियम है 170 के आसपास। तो यहाँ पे आपको क्या लगता है कि अगर मार्केट यहाँ से आपका 100 पॉइंट ऊपर यानी 17,500 के लेवल पे आके एक्सपायरी देता है, क्या यहाँ पे आपको कितना पॉइंट का PROFIT होगा? आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि PROFIT होगा, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि मार्केट 100 पॉइंट आता फिर भी यहाँ पे आपको लगभग 70 पॉइंट का नुकसान होगा। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, 100 पॉइंट आपके फेवर में आ रहा मार्केट, उसके बाद एक्सपायरी दे रहा, फिर भी आपको यहाँ पे नुकसान हो रहा। 100 पॉइंट छोड़िए, अगर मार्केट आपके फेवर में यानी 17,550 पे आके एक्सपायर होता है तो आपको कितना PROFIT होगा? अब आपको तो जरूर PROFIT होगा, बहुत सारे लोग ऐसा ही सोच रहे होंगे, लेकिन अब भी आपको PROFIT नहीं होगा। मार्केट अगर आपको 17,550 के लेवल पे भी एक्सपायर देगा फिर भी यहाँ पे आपको 20 पॉइंट का नुकसान ही होगा। यानी आपने 17,400 कॉल ऑप्शंस को बाई किया है, मार्केट आपके फेवर में 150 पॉइंट आया है और 150 पॉइंट ऊपर आके एक्सपायर दिया, फिर भी आपको यहाँ पे 20 पॉइंट का नुकसान ही हो रहा है। क्यों नुकसान हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे हमने अपना break even point calculate नहीं किया। यहाँ पे हमारा जो break even point बनेगा वो बनेगा हमारा 17,520 के आसपास। जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं, इसके ऊपर आएगा तभी मार्केट आपको PROFIT देगा। अगर इसके नीचे किसी भी लेवल पे रह जाए 17,510, 17,515 तो हमें नुकसान ही होगा। यानी इसके ऊपर अगर एक्सपायर देता है तभी PROFIT होगा, इसके नीचे किसी भी लेवल पे अगर मार्केट एक्सपायर होता है तो हमें नुकसान ही होगा। ये चीज़ आपको समझना है। तो यहाँ पे हम BREAK EVEN POINT कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं और कैसे हम फाइंड करें कि एग्जैक्ट मुझे किस पॉइंट के बाद PROFIT मिलेगा, चलिए उसको हम डिटेल से समझते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम सीखते हैं कि कैसे हम अपना BREAK EVEN POINT कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी कैसे हम फाइंड कर सकते हैं कि हमें किस पर्टिकुलर पॉइंट के बाद PROFIT मिलेगा ऑप्शंस ट्रेडिंग में। और ये चीज़ आपको हेल्प करेगा सही स्ट्राइक प्राइस के सिलेक्शन में, और आप इस तरीके से ऑप्शंस ट्रेडिंग में थोड़ा बहुत PROFIT अर्न कर सकते हैं। चलिए इसको सीखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने एक ऑप्शन चेन लिया है और जब इन्हें ऑप्शन चेन का सिलेक्शन किया था उस टाइम पे निफ्टी आपका 17,100 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था, यानी ये आपका एट द मनी है।
अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे जो आपका कॉल ऑप्शंस का प्रीमियम है वो है आपका लगभग सेवेंटी नाइन रुपीज़ एटी फाइव पैसे। तो अगर आप 17,100 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर रहे हो सेवेंटी नाइन रुपीज़ एटी फाइव पैसे पे, तो अगर मार्केट यहाँ से 50 पॉइंट ऊपर आके एक्सपायरी देता है, क्या आपको यहाँ पे PROFIT होगा? नहीं PROFIT होगा, यहाँ पे आपको नुकसान ही होगा, एटलीस्ट 20 पॉइंट का नुकसान होगा। अगर मार्केट यहाँ से 100 पॉइंट ऊपर आके एक्सपायर देता है, यानी सत्रह दो सौ के लेवल पे आके एक्सपायरी देता है, तो यहाँ पे आपको कितना PROFIT होगा? यहाँ पे मुझे जो PROFIT होगा, अब मुझे PROFIT होगा 20 पॉइंट का, यानी मार्केट अगर मेरे फेवर में 100 पॉइंट मूव करता है, मुझे बस छोटा सा 20 पॉइंट का PROFIT मिल रहा है। ये सब हम कैसे कैलकुलेट कर पा रहे हैं, चलिए इसको समझते हैं। तो इसके लिए हमें BREAK EVEN POINT निकालना पड़ेगा। BREAK EVEN POINT सिंपल है, ये आपका है स्ट्राइक प्राइस, ये आपका है कॉल साइड का प्रीमियम और ये है आपका पुट साइड का प्रीमियम। अब यहाँ पे हम कैसे BREAK EVEN POINT फाइंड करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे हम कॉल साइड की तरफ आते हैं। इसका जो BREAK EVEN POINT फाइंड करने का सिंपल सा तरीका है स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम। आपको 17,100 के लेवल पे जो प्रीमियम है वो है सेवेंटी नाइन रुपीज़ एटी फाइव पैसे। तो इसका BREAK EVEN POINT क्या होगा, स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम। यहाँ पे भी देखिए हमने वही किया, स्ट्राइक प्राइस 17,100 प्लस प्रीमियम सेवेंटी नाइन रुपीज़ एटी फाइव पैसे। तो BREAK EVEN POINT क्या हो गया, 17,179.85, यानी मुझे यहाँ पे PROFIT कब मिलेगा, 17,180 के ऊपर अगर मार्केट जाता है तब यहाँ पे मुझे PROFIT मिलेगा। इसलिए मैंने बोला था कि सत्रह दो सौ पे आएगा तो मुझे कितना PROFIT मिलेगा, 20 पॉइंट का PROFIT मिलेगा। तो इसके ऊपर अगर मार्केट गया तो PROFIT होगा, इसके नीचे जितना भी नीचे मार्केट रहेगा आपको क्या होगा, नुकसान होगा। तो अगर आपको यहाँ पे लगता है कि मार्केट यहाँ से 50 पॉइंट ऊपर यानी सत्रह एक सौ पचास के लेवल पे जाके एक्सपायर हो सकता है, इससे ऊपर जाने के चांसेस कम है, तो क्या आप सत्रह एक सौ के कॉल ऑप्शंस को बाई करोगे? नहीं करोगे, क्योंकि यहाँ पे आपको नुकसान होगा। तो यहाँ पे हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करेंगे वो हम आगे समझेंगे। अब हम यहाँ से और आपका नीचे की तरफ चलते हैं, ऐसे हम कैलकुलेशन करते हैं। अब आप देखिए 17,050 के लेवल पे प्रीमियम है 111.15, तो इसका BREAK EVEN POINT क्या होगा, स्ट्राइक प्राइस यानी 17,050 प्लस 111.15, यानी यहाँ पे हमने वही किया 17,161.15, यानी आपको लग रहा है मार्केट सत्रह एक सौ पचास के लेवल पे आएगा, तो क्या ये भी स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शन बाई करोगे? नहीं बाई करोगे, क्योंकि इसका BREAK EVEN POINT है 17,161.15, यानी यहाँ पे मुझे PROFIT कब मिलेगा, 17,161 के ऊपर मार्केट जाता है तभी PROFIT मिलेगा, उसके लेवल के करीब रहा या उससे नीचे मार्केट रहा तो हमें क्या होगा, नुकसान होगा। ऐसे ही 17,000 के लेवल पे जो स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम है वो है 146.25, तो इसका BREAK even point क्या होगा, स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम। यहाँ पे वही किया 17,000 प्लस 146.25, break even point बना 17,146.25। इसका क्या मतलब हो गया कि मार्केट अगर 17,146 से ऊपर जाता है तो यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलेगा। तो अगर आपको लगता है कि मार्केट 17,150 के लेवल तक आ सकता है तो एक जो आपको स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम बाई करना होगा, लिस्ट आपको 17,000 के स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम बाई करना होगा, तब जाके आपको यहाँ पे 17,150 के लेवल पर मार्केट एक्सपायर होगा तो आपको 4 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, आप 17,000 के स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस बाई करोगे या फिर इससे नीचे के स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस का प्रीमियम बाई करोगे। तो इस तरीके से आप सही स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन भी कर सकते हैं अगर आप break even point फाइंड कर सकते हो तो। सिमिलरली आप और नीचे जा सकते हो, 16,950 का प्रीमियम है 187.75, तो यहाँ पे वही किया, BREAK even point बनेगा 17,137। अगर मार्केट 17,150 के लेवल पे एक्सपायर होता है तो यहाँ पे मुझे मिलेगा 13 पॉइंट का प्रॉफिट। तो इस तरीके से आप एग्जैक्ट प्रॉफिट भी कैलकुलेट कर सकते हो। मार्केट अगर किसी पर्टिकुलर लेवल पे एक्सपायर होता है तो मुझे कितना प्रॉफिट होगा और कितना नुकसान होगा। और अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं तो ये बेसिक चीज़ है, ये आना जरूरी है, तभी आप सही तरीके से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को कैलकुलेट कर पाओगे। सिमिलरली आप इसी तरीके से ऊपर किसी भी लेवल पे कैलकुलेट कर सकते हो। 17,200 का BREAK even point फाइंड करना है तो 17,200 प्लस प्रीमियम 36.10, देखिए 17,200 प्लस 36.10, 17,236.10, तो ये हमारा क्या हो गया, BREAK even point. इसी तरीके से आप किसी भी स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस का प्रीमियम और BREAK even point फाइंड कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे अगर हम पुट की तरफ देखें तो पुट की तरफ आप कैसे फाइंड करोगे, कॉल की तरफ फॉर्मूला याद रखना, स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम, और पुट की तरफ क्या होता है, स्ट्राइक प्राइस माइनस प्रीमियम। करके बताता हूं। 17,100, यहाँ पे पुट ऑप्शंस का प्रीमियम है 69.35, यहाँ पे देखिए हमने वही किया, 17,100 माइनस 69.35, 17,030। यानी यहाँ पे अगर आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे यानी 17,050 के लेवल पे जाके एक्सपायर हो सकता है, तो आप क्या करोगे, अगर आप 17,100 के पुट ऑप्शंस को बाई करोगे तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट कब मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा जब मार्केट 17,030 के लेवल से नीचे जाएगा तब प्रॉफिट मिलेगा। अगर मार्केट 17,050 के लेवल पे एक्सपायरी दे दिया तो यहाँ पे आपको क्या होगा, प्रॉफिट नहीं होगा, नुकसान होगा। कितना नुकसान होगा, 20 पॉइंट का नुकसान होगा, क्योंकि आपका BREAK even point है 17,030 के लेवल पे। वहीं और नीचे हम कैलकुलेट करते हैं, अगर आप 17,050 के लेवल पे देखो तो मैंने क्या बोला था, स्ट्राइक प्राइस माइनस प्रीमियम, तो यहाँ पे भी वैसे ही कैलकुलेट करोगे 17,050 माइनस 49.90 that means to 17,000। यानी अगर हम 17,050 के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शंस बाई कर रहे हैं 49 के प्रीमियम पे, तो मुझे PROFIT कब होगा? मुझे PROFIT होगा अगर मार्केट 17,000 के नीचे जाएगा तो यहाँ पे मुझे PROFIT होगा, यानी मेरा BREAK EVEN point बनेगा 17,000, यानी 17,000 के नीचे अगर मार्केट जाता है तो PROFIT होगा, उसके नीचे मार्केट रहेगा तो मुझे क्या होगा, नुकसान होगा। तो इस तरीके से आप पुट साइड की तरफ भी BREAK EVEN point फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम ऊपर की तरफ आए, सपोज that 17,200 level पे हम कैलकुलेट करते हैं, क्या करना है, स्ट्राइक प्राइस माइनस प्रीमियम, सत्रह दो सौ minus hundred twenty five point four five. देखिए यहाँ पे हमने वही किया, 17,200, 125.45 आता है 17,074, यानी यहाँ पे मुझे PROFIT कब मिलेगा, अगर मार्केट 17,074 से नीचे रहा तो यहाँ पे मुझे PROFIT मिलेगा। तो अगर आपको लगता है कि मार्केट 17,050 के लेवल पे एक्सपायर हो सकता है तो आप क्या करोगे, आप 17,200 के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करोगे। यहाँ पे आपका BREAK EVEN point क्या बन रहा है, BREAK EVEN point बन रहा है 17,074, यानी अगर इस लेवल पे एक्सपायर होता है तो यहाँ से लगभग 24 पॉइंट नीचे एक्सपायर हुआ है, मतलब यहाँ पे मुझे 24 पॉइंट का PROFIT होता होगा। तो इस तरीके से आप अपना परफेक्ट स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन भी कर सकते हो और किसी पर्टिकुलर लेवल पे एक्सपायर हुआ तो कितना PROFIT मिलेगा वो भी आप कैलकुलेशन कर सकते हो। तो ये तो हो गया पुट ऑप्शंस बाइंग का और कॉल ऑप्शंस बाइंग का। ध्यान रखना पुट ऑप्शंस बाइंग में स्ट्राइक प्राइस माइनस प्रीमियम और इधर strike price plus premium call side की तरफ। अगर आप सेल कर रहे हो, सपोज that put options आप सेल कर रहे हो या कॉल ऑप्शन सेल कर रहे हो, तो आपका BREAK EVEN point क्या होगा, BREAK EVEN point यहाँ पे आपका सेम होगा। पुट में हमने क्या देखा था, हमें PROFIT कब मिल रहा था, अगर मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल के नीचे जाता है तो यहाँ पे मुझे PROFIT मिल रहा था। लेकिन अगर हम यहाँ पे पुट ऑप्शंस को सेल करते हैं तो हमें PROFIT कहाँ तक मिलेगा, हमें PROFIT इन्फिनिटी से लेके 17,030 के लेवल तक मिलेगा। अगर मार्केट इसके नीचे गया तभी पुट राइटर्स को नुकसान होगा। अगर मार्केट इससे ऊपर कहीं भी रहा, 17,100, 200, 300, 500, 18,000 कहीं पे भी रहा, तो क्या होगा, पुट राइटर्स को यहाँ पे PROFIT होगा। तो आपको सिंपल सा ध्यान रखना, जहां पे पुट बायर्स को PROFIT हो रहा वहीं पे पुट राइटर्स को नुकसान होगा और उससे ऊपर सारे लेवल पे पुट राइटर्स को क्या होगा, PROFIT होगा। वहीं अगर कोई सिमिलरली कॉल ऑप्शंस को सेल कर रहा है तो उसका BREAK EVEN point क्या होगा, उसका ये BREAK EVEN point सेम ही होगा। सपोज that कोई 17,100 के कॉल ऑप्शंस को सेल कर रहा है 79.85 के प्रीमियम पे, तो उसको यहाँ पे PROFIT कब होगा और लॉस कब होगा, सिंपली आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। कॉल बायर्स को PROFIT कब होगा, अगर मार्केट 17,180 के ऊपर जाएगा तब आपको यहाँ पे PROFIT होगा, ठीक है। लेकिन कॉल राइटर्स को क्या होगा, जब कॉल बायर्स को PROFIT होगा तब कॉल राइटर्स को नुकसान होगा। मतलब मार्केट अगर 17,180 के ऊपर गया तभी कॉल राइटर्स को नुकसान होगा। अगर मार्केट आपका जीरो से 17,180 के बीच में किसी भी लेवल पे रहा तो क्या होगा, कॉल राइटर्स जो किया वो आपके प्रॉफिट में रहेंगे। ये चीज़ आपको ध्यान रखना। जब बायर्स को प्रॉफिट होगा उस टाइम पे ही राइटर्स को नुकसान हो सकता है। एक ही कंडीशन है नुकसान होने का, आप बायर्स का प्रॉफिट का पॉइंट निकाल लीजिए, उसके बाद उससे ऊपर या नीचे कहीं भी मार्केट रहे उसको हमेशा प्रॉफिट ही होगा। चलिए इसको हम और अच्छे से पे ऑफ चार्ट पे चल के समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम ऑप्स्ट्रा के वेबसाइट पे आ गए और यहाँ पे अब हम पे ऑफ चार्ट देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना ऑप्शंस और फ्यूचर्स में, तो यहाँ पे हम ऑप्शन सेलेक्ट कर लिए और यहाँ पे आपको एक्सपायरी सेलेक्ट करना, हमने मंथली एक्सपायरी सेलेक्ट किया है, स्ट्राइक प्राइस हमने सत्रह चार सौ सेलेक्ट किया और कॉल ऑप्शंस हमने सेलेक्ट किया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने आपको क्या बोला था, आप अपना BREAK EVEN point कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं कॉल ऑप्शंस में, strike price plus premium, that means to सत्रह चार सौ प्लस वन सिक्सटी यानी सत्रह पाँच सौ साठ के करीब यहाँ पे मेरा BREAK EVEN point बनेगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे BREAK EVEN point मेरा क्या बनता है। एड पोजीशंस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपका पे ऑफ चार्ट नीचे बन के तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने क्या बोला था, सत्रह पाँच सौ साठ पे मेरा BREAK EVEN point बनेगा। देखिए वही हमारा यहाँ पे BREAK EVEN point बनता हुआ दिखा है, देख सकते हैं ये हमारा BREAK EVEN point है। अब यहाँ पे आप इसका पे ऑफ चार्ट देख सकते हैं। आपको प्रॉफिट कब मिलेगा, आपको प्रॉफिट मिलेगा जब मार्केट 17,560 से ऊपर निकलेगा तब। देखिए 17,560 के लेवल से मार्केट अगर ऊपर निकलता तब आपको प्रॉफिट मिलेगा। अगर उस लेवल से नीचे मार्केट रहता है कहीं पे भी तो आपको क्या होगा, यहाँ पे नुकसान होगा। लेकिन अगर कोई कॉल सेल करता है तो जहाँ पे आपको नुकसान हो रहा है वहाँ पे उसको क्या मिलेगा, वहाँ पे उसको प्रॉफिट होगा। जो लोग कॉल सेल कर रहे हैं तो उनको नुकसान कब होगा, जिस रीजन में आपको प्रॉफिट मिल रहा उसमें आपको नुकसान होगा। चलिए उसका भी चार्ट मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। आपको बायर्स का समझ में आ गया, जो BREAK EVEN point है उस पार्टिकुलर लेवल के अगर ऊपर निकलता है तो फिर हमें प्रॉफिट होगा अगर आप कॉल बाई कर रहे हो तो। चलिए यहाँ पे अब हम यहाँ पे सेल करते हैं, इस पे क्लिक करते हैं, ये जो है वो सेल वाला बन जाएगा। अब देखिए इसका पे ऑफ चार्ट कुछ अलग बन गया और BREAK EVEN point देखिए 17,560 रह गया। और यहाँ पे रेंज देखिए जीरो से 17,560, यानी इस रेंज में आपको क्या मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा। यानी मार्केट 17,560 से नीचे किसी भी लेवल पर रहेगा, यहाँ पे कॉल राइटर्स को प्रॉफिट ही मिलेगा। कॉल राइटर्स को नुकसान कब होगा, जहाँ पे बायर्स को प्रॉफिट हो रहा था, यानी 17,560 के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो यहाँ पे राइटर्स को क्या होगा, नुकसान होगा। तो इस तरीके से आप कॉल बाइंग करते हैं या फिर कॉल सेलिंग या फिर कॉल राइटिंग करते हैं तो आप अपना BREAK EVEN point फाइंड कर सकते हैं और कब प्रॉफिट होगा, कब लॉस होगा, कितना होगा, वो सारा कुछ आप यहाँ से भी फाइंड कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पे हम पुट की तरफ देखते हैं। अब हम सत्रह चार सौ के कॉल की जगह पे हम पुट को सिलेक्ट करते हैं। अब पुट की तरफ यहाँ पे देखिए क्या है, प्रीमियम कितना है। तो मैंने आपको क्या बोला था, स्ट्राइक प्राइस माइनस प्रीमियम, यानी सत्रह चार सौ माइनस सत्रह एक सौ पचास, यानी आपका बनता है सत्रह दो सौ पचास के आसपास BREAK EVEN POINT. तो चलिए यहाँ पे अब हम देखते हैं कि हमारा BREAK EVEN POINT क्या बन रहा है। तो यहाँ पे आपने देखा मेरा BREAK EVEN POINT क्या बन रहा है, BREAK EVEN POINT बन रहा है 17,249 का, यानी अगर मार्केट 17,249 से नीचे रहता है तो फिर यहाँ पे मुझे क्या होगा, यहाँ पे मुझे PROFIT होगा। अगर मार्केट इससे ऊपर निकला तो मुझे नुकसान होगा। देख सकते हैं मार्केट अगर आपका 17,249 से जितना नीचे जाएगा उतना मुझे यहाँ पे PROFIT होगा, अगर इससे ऊपर निकला तो मुझे क्या होगा, यहाँ पे मुझे नुकसान होगा। तो इस तरीके से अगर आप पुट ऑप्शंस को बाई कर रहे हैं तो आप अपना PROFIT लॉस कैलकुलेट कर सकते हैं। पुट ऑप्शंस की तरफ जा रहे हैं तो आपका जो BREAK EVEN POINT है 17,249 इसके नीचे रहेगा, क्योंकि आपका व्यू निगेटिव है, इसके नीचे रहेगा तभी PROFIT होगा। अगर मार्केट इसके ऊपर आएगा तो क्या होगा, आपको नुकसान होगा। सिंपली अगर कोई पुट को सेल कर रहा है तो जिस रीजन में आपको PROFIT हो रहा है, इस रीजन में आपको PROFIT हो रहा है तो इस रीजन में क्या होगा, पुट को सेल करने वाले को लॉस होगा, और जिस रीजन में आपको लॉस हो रहा उस रीजन में जो पुट को सेल कर रहा उसको क्या होगा, उसको PROFIT होगा। यानी जो बायर्स का रहता है उसका उल्टा पे ऑफ चार्ट बनता है जो लोग सेल करते हैं उसका। चलिए यहाँ पे अब हम पुट सेल करने वाले का भी पे ऑफ चार्ट देख लेते हैं। इस पर क्लिक करते हैं, मेरा ये सेल कॉल बन जाएगा। अब देखिए उल्टा हो गया आपका, इसका भी BREAK EVEN POINT वही है 17,250 के करीब, यानी मार्केट अगर आपका 17,250 से ऊपर रहेगा तब आपको यहाँ पे PROFIT मिलेगा। इससे ऊपर कहीं भी चला जाए 17,250, 17,500, 900, 18,000, 18,500, कहीं पे भी चला जाए, देख सकते हैं 17,250 से ऊपर कहीं पे भी मार्केट चला जाए, पुट राइटर्स हमेशा PROFIT में रहेंगे। पुट राइटर्स को नुकसान कब होगा, जब मार्केट 17,250 के नीचे आएगा तभी वो लॉस में रहेंगे। इसके ऊपर कहीं पे भी आ जाए तो वो क्या रहेंगे, वो हमेशा PROFIT में ही रहेंगे। देख सकते हैं इसके नीचे आएगा तो उनका लॉस बढ़ता चला जाएगा और उससे ऊपर जाएगा तो उनका PROFIT लिमिटेड है। तो इस तरीके से आप अपना BREAK EVEN POINT कैलकुलेट कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपका प्रॉपर आंसर किया जाएगा और आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके एनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोज हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।